तो हलो अव्रिवन आपका एक नई वीडियो में स्वागत करता हूँ तो भाई साहब यानि के दोस्तों आपने कांतारा मूवी का नाम सुना होगा भाई उसका प्रीकुल बनने जा रहा है और उसकी अपडेट आई है भाई उसकी अपडेट आई है और वो भी दोस्तों बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा भाई कांतारा टू का पोस्टर आया है जो कि हॉमबाले फिलिम्स ने अभी 40 मिनट पहले दोस्तों इसको अपडेट दिया है और क्या अपडेट है भाई कांतारा वन अगर जिसने नहीं देखी है न भाई जाके देखो क्योंकि ये मूवी जो अब आने वाली है ये उस मूवी से पहले की कहानी है यानि के वो एक तरीके से मान लीजे चैप्टर टू था और ये चैप्टर वन है यानि के वो कहानी कहां से शुरू हुई ये कहानी उसका दर्शाई की के वो कहानी एक्चुली में क्या थी और ये कहानी उस कहानी से पहले की होगी जैसे आपने देखी थी बाहु बली यानि के बाहु बली आई तो फस्ट मूवी थी लेकिन वो एक्चुली में जो मूवी के अंदर जो कहानी चल रही थी वो उस कहानी का दूसरा भाग थी ओ फाई साफ मतलब फाड़ने की पूरी तयारी कर लिए रिशब शेटी ने एंड होंबाले फिलिंस ने भाई इस मूवी को भी राइट करा है रिशब शेटी ने एंड इसको डिरेक्ट भी रिशब शेटी ने करा है भाई गजब की मूवी थी कांतारा भाई में हिली गया था लाश्ट का सीन देखके तो मेरी फटके हाथ मा आ गई थी अब दोस्तों इसकी जो अपडेट हाई है वह आई है दोस्तों यहाँ पर जो इसका फर्स्ट लुक आने वाला यानि कि आप फर्स्ट लुक पोस्टर की रूप में भी हो सकता है तीजर की रूप में भी हो सकता है या फिर एक गिलिम्स की रूप में भी हो सकता है या मोशन पोस्टर भी हो सकता है कि भाई इसका कुछ ना कुछ ये फीरेम से देंगे क्योंकि पालपन करने के लिए ना मुकर ना फिर फीरेम जी चाइए रिवरें धूं पोस्टर नइ जाएगाई फोस्टर में महता नहीं आएगा एक गिल्म्स वीडियो और dim ही तो मज़ा आएगा कुछ ऐसी चीज जो की एकसाइट हो जाने वाला है अब यहां पर दोस्तों टाइमिंग भी इन लोगों कि बारा बच के 39 मिनट नहीं 12 बच के 25 मिनट भारा बच के 25 मिनट पर दोस्तों यहां पे इसकी टाइमिंग रिविल कर दिये एंड बताय जारा फ़स्ट लुक ओन 27 नौंबर 12 बच के 25 मिनट कांतारा उपर लिखा है It's not just light It's a दर्शन मतलब दोस्तों इनों ने जो caption लिखा है पोस्टर में ये इसको बिल्कुली light मतलो and it's a दर्शन मतलब अब होंगे दर्शन अब दर्शन होंगे यानि के जो हमें देखने को मिले दे ना उसमें जो last में जो बन जाते हैं रिशब शेटी वो तो इसमें I think so ये दर्शन करवाएंगे ये कैसे हुआ ये हुआ क्या है रिशब शेटी का क्या हुआ last में जाके ये सब दोस्तों यहाँ पे प्रॉपर अब कहानी समझ में आने वाली है क्योंकि हमें ये तो पता लग चुका था कि भाई वो किसके अंदर आ रहा है और किसके अंदर आ चुका है अब क्या होगा लेकिन ये चीज आई कहां से एंड रिशब शेटी के अंदर जब वो चीज गई तो वो एक्चुली में बाद में जब एंड होता है तो बाद में रिशब शेटी का इन लोगों ने क्या करा कहां गया कुछ नहीं पता चला मूवी ठीक सीधा खतम कर देती तो यहां पे दोस्तों इसका खुलासा होने वाला नीचे कॉमेंट मुझे ज़रूर बताना तो मिलता हूँ आप से लेकिती वीडियो में ने थैंक्सर वाच